हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन पर File Manager में अगर कोई फ़ोल्डर यहां पे ओपन नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहां पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप लोग यहां पे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके फ़ोन में File Manager में कोई फ़ोल्डर यहाँ पे ओपन नहीं हो रहा है तो आपको यहाँ पे क्या करना है। तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन पर जो सेटिंग होती है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, उसको आपको ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को नीचे की ओर आ जानी है और यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को मैनेज एप्लीकेशन में आना है और यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से File Manager लिख लेना है। तो आप लोग यहाँ पे File Manager लिखिए और इसको जो है आप लोग यहाँ पे ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा, तो आप लोग यहाँ पे इसको जो है स्टोरेज पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको नीचे में क्लियर डेटा का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पे क्लियर डेटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। उसके बाद क्लियर कैचे कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर लेना है, या तो फिर आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन कर लीजिए। तो नॉर्मल सा आपको ये वाली सेटिंग कर लेनी है। तो फिर उसके बाद दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे।